तो कितनी स्वादिष्ट हमारी मटर पनीर की भुर्जी बनके तैयार है। मटर पनीर की भुर्जी के लिए हमने 400 ग्राम के आसपास अपने घर का फ्रेश पनीर ये तैयार किया था। तो उसको हम क्रश कर देंगे हाथों से इस प्रकार से। आप चाहे तो इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। हमने हाथों से क्रश कर लिया, ये नेचुरली ज़्यादा अच्छा लगता है। तो उसके लिए हमने एक बड़े साइज़ का प्याज, दो मीडियम साइज़ का टमाटर और दो तीन सौ ग्राम के आसपास मटर के दाने लिए हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो से चार हमने हरी मिर्च लिया है। और अब हम एक फ्राई पैन लेंगे। आप चाहे तो इस रेसिपी को कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो फ्राई पैन में हमने लगभग दो चम्मच, मीडियम चम्मच तेल डाला है और उसमें खड़ा जीरा डालेंगे, फिर सूखी मिर्च दो डालेंगे, उसके बाद हरी मिर्च जो हमने काटा था उसे डालेंगे और इन सबको हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। हम ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे। तो ये देखिए हमारा ये पक चुका है। तो अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज हमने एक बड़े साइज़ का लिया था, जिसको हमने इस प्रकार के शेप में काटा है। आप चाहे तो प्याज की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं। तो ये देखिए हमारा प्याज सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें अदरक का पेस्ट हमने जो बनाया था उसे हम डालेंगे। ये लगभग हमने एक इंच का लिया था टुकड़ा। तो अदरक को भी हम लगभग दो से तीन मिनट भूनेंगे। तो ये हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें मटर के दाने डालेंगे। ये हमारा देसी मटर का दाना है और मटर को भी लगभग दो से तीन मिनट हम इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर लेंगे। टमाटर को हमने इस प्रकार के शेप में काटा था। बहुत ही अच्छी ये रेसिपी बनती है। तो ये देखिए हमारा टमाटर भी सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे थोड़ी सी। और नमक डालने के बाद हम इसे मिलाएंगे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में हमने एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर और ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच हमने लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे ये जो पनीर मसाला होता है, ये शाही पनीर मसाला का हमने इस्तेमाल किया है। तो आप चाहे तो नॉर्मल पनीर मसाला भी इसमें ऐड कर सकते हैं। तो पनीर मसाला डालने से इसका टेस्ट थोड़ा अलग हो जाता है और इसके स्वाद को बढ़ा देता है। तो अब हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। मसाले डालने के बाद, मिलाने के बाद हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे।
और पानी ऐड करने के बाद हम मसाले को अच्छे से भूनेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से भून भून जाए। तो ये देखिए हमारा मसाला अच्छे से भुन गया है। तो अब हम इसमें क्रश किया हुआ पनीर डालेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा से ये पनीर क्रश किया था हमने और इसे मिलाएँगे। यहाँ पे फ्लेम को लो कर देंगे, गैस के फ्लेम को। तो इसे अच्छे से मिलाएँगे, दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसे मिला लेंगे। तो ये देखिए हमारा अच्छे से मिल गया है और ये जो पनीर जो हमने क्रश किया था उसमें मसाला भी अच्छे से एब्जॉर्ब हो गया है। तो बहुत ही यूनिक रेसिपी है ये। तो अब हम इसमें लास्ट में थोड़ी सी गरम मसाला ऐड कर लेंगे और मिला के इसे हम गैस को बंद कर देंगे। पनीर की सब्ज़ी तो आप लोग बहुत खाए होंगे, लेकिन इस प्रकार से आप एक बार अपने घर पे ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी। तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा ये टेक्सचर इसका कितना बढ़िया है और कॉम्बिनेशन इसका मटर और क्रश किया हुआ पनीर। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये लग रहा है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर बनाएं और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि इसी तरह के रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलती रहे। और इस प्रकार से रेसिपी बना के अपने फैमिली को खिलाएं तो बार-बार उनका खाने का मन करेगा इस प्रकार की रेसिपी। तो तब तक के लिए धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।